हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं लोकेश साहू। मैं पिछले 12 साल से फाइनेंस कंसल्टेंट हूँ और साथ ही 6 साल से म्यूचुअल फंड डिस्ट्रीब्यूटर भी हूँ। दोस्तों, आज का टॉपिक है
दोस्तों, अब आपको लोन आदि के लिए बैंकों के चक्कर नहीं काटने पड़ेंगे, क्योंकि RBI देने जा रहा है आपको एक ऐसा सौगात जिसमें एक क्लिक पर आप घर बैठे आपको लोन मिल जाएगा। जिस तरह दोस्तों आप यूपीआई यूज़ करते हैं, इसी तरह RBI एक ULI सॉफ्टवेयर लेकर आने वाला है और यह जो सिस्टम है यह एक नया लोन क्रांति को दोस्तों जन्म देगा। अब दोस्तों आइए बात करते हैं ये ULI क्या है, कैसे काम करेगा और इससे क्या फ़ायदा होगा। दोस्तों यदि यह वीडियो आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। आइए जानते हैं पूरी खबर विस्तार से। दोस्तों अब आपको कार लोन, पर्सनल लोन या फिर होम लोन आदि के लिए बैंकों के चक्कर नहीं काटने पड़ेंगे। यह सारे लोन आपको अब एक क्लिक पर मिल जाएगा। इसकी प्रोसेसिंग ठीक वैसे ही होगी जैसे यूपीआई यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस से सेकंड में पेमेंट हो जाता है। इसके लिए reserve bank governor Shaktikanta Das ने यूनिफाइड लेंडिंग इंटरफेस, जिसे हम ULI कहते हैं, शुरू करने की घोषणा हो चुकी है। उन्होंने कहा कि इससे देश के लोन सिस्टम में नई क्रांति आएगी। दोस्तों ULI को RBI की subsidiary reserve bank innovation hub RBIH ने डेवलप किया है। इसका मकसद रिटेल लोन लेने वालों के लिए मूल्यांकन प्रक्रिया को सरल और बेहद तेज बनाना है। बेंगलुरु में हुई वैश्विक सम्मेलन में दास ने यह जानकारी दी हुई है। ULI का पायलट प्रोजेक्ट पिछले साल 17 अगस्त को शुरू किया गया था। इसका फोकस किसान credit card loan, dairy loan, MSME loan, personal loan और होम लोन था। आइए जानते हैं ULI क्या है। दोस्तों RBI यूपीआई जैसा नया सिस्टम ला रही है, जिसके बाद यूजर्स को ऑनलाइन कर्ज लेने में आसानी हो जाएगी। जैसे आज फ़ोन पे, गूगल पे और पेटीएम ऑनलाइन ऐप यूपीआई पर बेस्ड है, जिसकी निगरानी national payment corporation of India कर रहा है। ऐसा ही प्लेटफॉर्म ULI देगा। कैसे काम करेगा? आधार ई केवाईसी सरकारों के लिए लैंड रिकॉर्ड्स, पैन वैलिडेशन, बैंकों, क्रेडिट इंफॉर्मेशन कंपनियों और अकाउंट एग्रीगेटर्स जैसे विभिन्न स्रोतों से आंकड़े जुटाएगा। इससे लोन लेने की क्षमता का आकलन फौरन हो जाएगा। पूरा सिस्टम सहमति के आधार पर काम करेगा, जिससे डेटा गोपनीय बना रहेगा। क्या होगा फायदा? तुरंत कर्ज देने वाले मौजूदा ऐप्स पर सरकार व RBI का सीमित नियंत्रण है, लेकिन ULI प्लेटफॉर्म पर बेस्ट ऐप सीधी निगरानी में आ जाएंगे। जैसे अभी आप पिन डालकर यूपीआई से तुरंत पेमेंट कर पाते हैं, उसी तरह आप पिन डालकर लोन ले पाएंगे। यह भी आपके बैंक अकाउंट से लिंक होगा। इंस्टेंट ऐप लोन का मायाजाल टूटेगा। छोटे पर्सनल लोन लेना आसान होगा। ऐसे कर्जदारों में पैंसठ परसेंट लोग 35 साल से कम के हैं। दोस्तों, आपने मोबाइल पर कई बार ऐसे मैसेज देखे होंगे जिनसे बिना कागज के मिनटों में लाखों लोन देने वाले ऐप का ऑफर होता है। अब इनका भ्रम जाल खत्म होगा और ULI से छोटी ज़रूरतों के लिए भी आसानी से तुरंत पर्सनल लोन मिल जाएगा। RBI के मुताबिक पर्सनल लोन लेने वालों में 69 परसेंट लोग 35 साल से कम उम्र वाले हैं। वित्त वर्ष 2024 की पहली छमाही में औसत पर्सनल लोन नौ हजार आठ सौ इकसठ रुपये रहा। पिछले वित्त वर्ष की समान अवधि में यह दस हजार नौ सौ पचपन रुपये था। यानी अब लोग छोटी ज़रूरतों के लिए बड़ा लोन ज़्यादा ले रहे हैं। ऐसे में यह नई व्यवस्था बड़ा बदलाव ला सकती है। साइबर सिक्योरिटी एक्सपर्ट की माने तो देश में अभी 700 इंस्टेंट लोन ऐप चल रहे हैं। इनमें से कई चीन के हैं। गाइडलाइंस के मुताबिक कर्ज देने वाला संस्थान नाम, पता और नंबर के अलावा ग्राहक की कोई और जानकारी नहीं ले सकता। दोस्तों, आशा करता हूँ यह वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर कीजिएगा। धन्यवाद। मिलते हैं बहुत जल्दी नए वीडियो में।